हेलो गाइस कैसे हो आप सब आई होप आप सब अच्छे होंगे जहां पे भी होंगे सुरक्षित होंगे वेलकम है आपका मेरे यूटूब चैनल पर जो कि है पूजा ओफिशल ब्लॉग और आज का मैं कुछ ब्लॉग स्पेशल लेके आई हुई हूँ ब्लॉग नहीं वीडियो है स्पेशल लेके आई हुई हूँ जो कि है काफी दिन से मैं अपने फेस पे ये वालनेट का एवर यूथ का वालनेट नैचुरल स्क्रब जो है मैं इसको यूज कर रही हूँ और मुझे काफी फर्क इसमें नजर आया है इसलिए मैंने सोजा क्यों इसका रिव्यू मैं आपके साथ कर दूँ सो मेरे फेस पे पहले बहुत सारे दाने टाइप के थे बहुत सारे यहां पे भी आप करते है ना तो बहुत सारे चोटे-चोटे से दाने टाइप के यहां पे भी रहते हैं लाक पे भी रहते हैं बहुत सारे वह ब्लैक हेट्स और तो लिटरली यह बहुत काफी अच्छा निकला यह बहुत अच्छा निकला मेरे इसको काफी क्लीन किया है यह natural है है यह सफ हो जाते हैं अज फिलाटिटिंग् सवाइल नेट अप्रिकॉट सक्रब है ये इससे ब्लेक हैड्स और रिखेडर हतानाने के बाद आपको बहुत बहुत राइबन लगनते capacit — और आपको आपको स्कुरब चल नहीं होगा यह लगाने के बाद थाक्त में अपको को बी वो ड्राइनस आपको फील नहीं होता है , त्यु प्रोसेस क्या है कि आपको पहले क्या आपको पहले क्या प्याना तरथ से अपने प Hai आपको आपको करोगे ना आपको काफी अच्छा आपको रिजल्ट मिलेगा बिलीव नहीं करोगी इतना एफेक्टिव होता नहीं अपना फेस को आपको छोटे-चोटे से दाने टाइप के कुछ अपको फील होगा और इसको यूज कर लेने के बाद यह उसके बाद आपका इसे करके देखोगे ना आपका फेस बहुत क्लीग नजर आपको जादा तो चलिए मैं आपको दिखाती हो कैसे इसको यूज करना है क ले लिए जिस को क्या करना है हर जगह spread करना है और इसको आपको हटो आपको जोड़ी टरfl going आपको उप्वट करना है कि आप नीचे के तरफ में कभी ना करें हमेशा उपर की तरफ करें ताकि जो स्किन है उपर के तरफ लिफ्ट हो अगर नीचे से करेंगे तो बहुत सरी जुड़ियां आपको आने की प्रोब्लम हो सकती है हो सकती नहीं आपको आनी ही आनी है तो आपको कम थे कुम ऐसे करके यह जो उपर की जो लाइन सहते हैं जो हेयर से कवर है उसको भी आप स्क्रब करना ना भूले उसके बाद यहां पर भी जो बाल होते हैं कानों के पास उसको भी साइड करके अप उसको भी स्क्रब करें कि ऐसे करके हमेशा अपवर्ट के तरफ में करें कभी ऐसी तरफ में करें अगर अगर पानी अगर जो आपने वेट किया था गर ड्राय हो जाए ता आप और पानी से इसको लेकर के और अपना हाथ कुछा स्मूथ कर सकते हैं जैसे कि मेरा भी हो गया खुब इसको अच्छे से रगड़े ज्यादा हाश्टी ना रगड़े प्यार से रगड़े सॉफ्ट सॉफ्ट से रगड़े नोज लाइन अपने ना भूले यहां पर सबसे ज्यादा होते हैं इसको कौन से कम आपको तीन से चार मिनट ऐसे ही करना है मैं अपना फेस वाश मैंने किया था फेस वाश किया था पानी से मैंने नहीं दोय था स्क्रब करने से पहले आपका फेस जो है क्लीन होना चाहिए तब ही आप स्क्रब करें नहीं तहाँ पहले स्क्रब करेंगे और फिर फेस वाश करेंगे तो वह एफेक्टिव नहीं होती है इसने पहले फेस को क्लीन होना चाहिए उसका सारे पोस्स जब खुल जाएंगे तब ज और हमेरे छे आल्मोस्ट चार से पांचनल नट होने वाला थो मैं आपको मिलती हिए आपो पने फैस वाश्य लुख से लुख होने के बाद में आपको बता हुग क्या है कैसा कैसा उसके बाद दिखता है आप आप देख सकते हैं को अपने गया कि आपन भी आपना वाश करके आ गए मेरा फाइनल लुक देख सकते हैं यह दिक सकते हैं में चोटे-चोटे से दाने टायप के थे थे ना सब वो निकलके चले गए हैं तो सब भट गए हैं देखिए जितने भी हैं असे हाथ रब करो ना तो बहुत सारे चोटे-चोटे से पार्टीकल जैसे वह दिखते थे कि मतलब रुखा-ठाइप कर लगता था लेकिन अब क्या है ना कि बहुत अच्छा स्मूध लग रहा है बहुत अच्छा है है कांसी अच्छाह ऐब इसमें तो सभी कुछ भी आपको न हो रहा है आपको स्कुछी विक में एक से जो बार कड ले चाहिए अथा श्भी कर लेकिन वीकली one ゃ वैस Really do होता रहे पोर्स क्लीन होते रहें तो वह सब हो जाने से ठीक लगता है तो आपको आज का मेरे वीडियो कैसा लागा अगर अच्छा लागा होगो तो प्लीज राइट शेयं सब्सक्राइब और ऐसी बने रही है मेरे चैनल पर तब तक मिलते हैं हम लोग नेक्स्ट वीडियो म में नेक्स ब्लोग में तब तक लिए बाए